Welcome to GKworld. देखिए हमारा ये थर्ड वीडियो है फास्ट रिवीजन का और इसमें हम बात करेंगे हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया है कि आपको रिवीजन वाला एक भी वीडियो नहीं छोड़ना है, क्योंकि हम बहुत ही सिलेक्टेड लेवल के क्वेश्चन जो आपको बहुत फास्ट रिवीजन में करा रहे हैं, जो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। यहाँ पर आपको हिंदी, जीके, जीएस और आपका जो करंट अफेयर वाला पूरा पोर्शन है, यानी एग्ज़ाम के दो पार्ट तो आपको पूरा क्लियर करा दिए जाएंगे और जितने भी प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं ये टॉप सिलेक्टेड हैं और यहाँ से हर बार परीक्षा में क्वेश्चन पूछे ही पूछे गए हैं। तो करना क्या है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है और हर एक प्रश्न को बारीकी से समझना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए वीडियो का पहला ही क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भारतीय भाषाओं को मान्यता प्रदान करने वाली है, ठीक है। तो ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। तो आपसे पूछा क्या गया है कि भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची जो है भारतीय भाषाओं को मान्यता प्रदान करने वाली है, ठीक है। तो भाई जितने लोग ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं वही सही है, क्योंकि आठवीं अनुसूची जो है भारतीय संविधान की वो भारतीय भाषाओं को मान्यता प्रदान करने वाली है। और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, कई बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रत्येक वर्ष भारत में हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये प्रश्न उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षा में कई बार रिपीट हो चुका है और भी अदर एग्जाम जहाँ पर हिंदी पूछी जाती है वहाँ पर भी ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। तो आपको याद रखना है। तो प्रत्येक वर्ष किस तिथि को भारत में हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो भाई ऑप्शन नंबर बी चौदह सितंबर को प्रत्येक वर्ष भारत में हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस वर्ष राज्यों का पुनर्गठन किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं, भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस वर्ष राज्यों का पुनर्गठन किया गया था। तो भाई जितने लोग ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं, 1957 में राज्यों का जो गठन किया गया था, पुनर्गठन, वो भाषाई आधार पर किया गया था, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि भाषा के आधार पर निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का सर्वप्रथम गठन किया गया था। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा कि भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित होने वाला जो राज्य था, ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये भी पूछा जाता है।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो प्रथम राज्य भाषा आयोग के अध्यक्ष के रूप में जाने जाते हैं। तो भाई प्रथम राज्य भाषा जो आयोग के अध्यक्ष रूप में कौन जाने जाते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। और जितने लोग भी ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं, बीजी खेर वही सही है। क्यों? क्योंकि प्रथम राज्य भाषा आयोग के अध्यक्ष जो थे वो थे बीजी खेर, और ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हो चुका है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि ब्रज भाषा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रज भाषा है। तो भाई आपका ऑप्शन नंबर जो ए है पश्चिमी हिंदी, यही करेक्ट है। ब्रज भाषा क्या है? एक पश्चिमी हिंदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अनुचित हो। ठीक है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अनुचित हो। पहला है मगही बिहारी भाषा की उपभाषा है, तो भाई बिल्कुल है, ये सही है। फिर के भारत में हिंदी एक राष्ट्रीय भाषा है। फिर आपका ऑप्शन है वर्तमान में हिंदी का प्रचलित रूप जो है वो खड़ी बोली है। फिर अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास जो है ब्राह्मी लिपि से हुआ है। तो भाई वर्तमान में हिंदी का जो प्रचलित रूप है वो खड़ी बोली है, बिल्कुल सही है। अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन ऑप्शन नंबर बी सही नहीं है, यही तो था अनुचित हो, क्योंकि भारत में हिंदी एक राष्ट्रीय भाषा नहीं है, भारत में हिंदी एक राज्य की भाषा है। ठीक है, तो ये थोड़ा सी मिस्टेक कर जाएंगे और क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसकी बारीकता को देखना है आपको। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि उच्चारण की दृष्टि से हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या क्या निर्धारित की गई है। तो भाई बहुत सारी बुक जो हैं वो अलग-अलग बताती हैं, लेकिन ये एनसीईआरटी से लेवल का क्वेश्चन है और जो पिछली परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है और इसी को सही माना गया है। ठीक है, तो बोला क्या जा रहा है कि उच्चारण की दृष्टि से जो मूल स्वरों की संख्या क्या है, तो ऑप्शन नंबर ए वाले जितने लोग वो सही हैं, क्योंकि मूल स्वरों की संख्या जो मानी गई है वो ग्यारह ही मानी गई है। लेकिन अगर हम लेखन के आधार पे ये बात करें, उच्चारण के आधार पे तो हमने ग्यारह बताई, लेकिन अगर लेखन के आधार पे बताएंगे तो वहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तेरह। लेकिन मोस्टली आपको याद रखना है जो मूल स्वरों की संख्या मानी गई है वो ग्यारह ही मानी गई है। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हिंदी वर्णमाला के अनुसार संयुक्त व्यंजन समूह वाला विकल्प कौन सा है। क्वेश्चन को अच्छे से देखिए क्या बोल रहे हैं, हिंदी वर्णमाला के अनुसार संयुक्त व्यंजन समूह वाला विकल्प जो है वो कौन सा है।
तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है, छ त्रंग और श, ये जो है ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, और उसके नीचे जो है श श ह, ये ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। ठीक है, तो यही ऑप्शन था आपका संयुक्त व्यंजन वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हिंदी भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या मानी जाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, हिंदी भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या मानी जाती है? तो देखिए ऑप्शन नंबर सी जो है वही सही है, वर्ण जो है हिंदी भाषा की सबसे छोटी इकाई मानी जाती है। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि पंडित मदन मोहन मालवीय निम्नलिखित में से किस साहित्यिक संस्था के प्रथम सभापति थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या बोल रहे हैं कि पंडित मदन मोहन मालवीय निम्नलिखित में से किस साहित्यिक संस्था के प्रथम सभापति थे? तो देखिए हिंदी साहित्य सम्मेलन जिसका हेडक्वार्टर प्रयागराज में है, तो इसके प्रथम सभापति जो थे वो पंडित मदन मोहन मालवीय थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक कौन थे जिसका मुख्यालय वाराणसी में स्थित है। Very very important question Hindi का। नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक कौन थे जिसका मुख्यालय वाराणसी में स्थित है? तो भाई ऑप्शन नंबर जितने लोग ए के साथ हैं बाबू श्याम सुंदर दास वो ही सही हैं। देखिए राम नारायण मिश्र और शिव कुमार को भी जो है संस्थापक माना जाता है, लेकिन यहाँ पर पूछा क्या क्या है, नगरी प्रचारणी सभा के संस्थापक कौन थे जिसका मुख्यालय वाराणसी में है। तो भाई संस्थापक की बात करेंगे तो वो बाबू श्याम सुंदर दास ही थे और राम नारायण मिश्र और शिव कुमार ये इनके सहायक थे, ना कि ये संस्थापक थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, स्वर की सहायता से बोले जाने वर्णों को क्या कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्वर की सहायता से बोले जाने वर्णों को क्या कहते हैं? तो भाई बताइए, स्वर की सहायता से बोले जाने वाले वर्णों को क्या कहते हैं? तो क्या रखिएगा ऑप्शन नंबर सी, व्यंजन कहते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, उत्तर प्रदेश की पिछली परीक्षा में पूछा जा चुका है ये, तो उसे बोलते हैं वर्णमाला। लेकिन क्या कहा गया, स्वरों की सहायता से जो बोले जाएं उन्हें क्या कहेंगे, उन्हें कहेंगे व्यंजन। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, दंत्यत्व से उच्चारित होने वाला समूह वर्ण समूह कौन सा है? ठीक है, दंत से उच्चारित होने वाला वर्ण समूह कौन सा है निम्नलिखित में से, यह आपसे पूछा जा रहा है।
तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है, ता, था, दा, धा और ना, ये दंत से उच्चारित होने वाले क्या हैं? वर्ण हैं। लेकिन अगर आपसे बोल देता कोई कि कंठ से उच्चारित होने वाले वर्ण कौन से हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता, का, खा, गा, घ, अड़ा। और अगर आपसे कोई बोल देता कि मूर्धा से उच्चारित होने वाले व्यंजन कौन से हैं, तो वो होते टा, ठा, डा, डा, अड़ा। और अगर आपसे कोई बोल दे कि ओष्ठ से उच्चारित होने वाले व्यंजन कौन से हैं, तो वो है पा, फा, भा, भा, मा। तो इस तरह से आपको पहचानना है क्योंकि प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि या, रा, ला, वा किस वर्ग के व्यंजन हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। या, रा, ला, वा किस वर्ग के व्यंजन है। देखिए होता क्या है कि जो बच्चे हमारे साथ शुरू से साथ में रहते हैं वो एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर करते हैं, लेकिन जो बरसाती मेढक जिनको नहीं कहते, जो एग्ज़ाम के समय जगेंगे दस पंद्रह दिन पहले, फिर वो एक दो वीडियो हमारी देख के चले जाएंगे, बाद में कहेंगे इस वीडियो से तो कुछ आया ही नहीं था। भाई प्रिपरेशन जानते हैं क्या होती है, आपको रोज़ कोई ना कोई वीडियो दी जाती है, उस वीडियो में कोई ना कोई क्वेश्चन आपके लिए हिट कर जाता है। बात समझ में आ रही है? तो रोज़ रेगुलर पढ़ाई करनी पड़ती है। एक दिन उठकर पढ़ाई करेंगे तो एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाएंगे, इस बात को समझिए आप लोग, ठीक है। तो भाई या, रा, ला, वा किस वर्ग के व्यंजन है? तो ऑप्शन नंबर जो सी है अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि स्वर संधि के भेद होते हैं। भाई बताइए स्वर संधि के जो भेद हैं वो कितने होते हैं? तो भाई अगर आपको नहीं पता है तो आपको पता होना चाहिए स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, जिसमें से एक है दीर्घ संधि, एक है गुण संधि, एक है वृद्धि संधि, एक है यण संधि और एक है अयादि संधि। हो गए पांच। तो स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? पांच होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हितोपदेश निम्नलिखित में से किस संधि का उदाहरण है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हितोपदेश जो है निम्नलिखित में से किस संधि का उदाहरण है? तो देखिए जब छोटा आ और प्लस छोटा उ, बात समझ आ रहे हैं, ओ बन जाता है, ठीक है, क्या बन जाता है? ओ बन जाता है। तो ये कौन सी संधि हो जाती है? ये हो जाती है बी नंबर की गुण संधि, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन पहचानेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि निम्नलिखित में से एक व्यंजन संधि का उदाहरण है। भाई यहाँ पर देखिए टाइप्स दिए हुए हैं, अब आपसे पूछ लिया गया कि इनमें से कौन सा एक व्यंजन संधि का उदाहरण है। तो भाई मैंने अभी आपको बताया था ऊपर, दीर्घ संधि तो है, वृद्धि संधि भी है, बट विसर्ग संधि स्वर संधि नहीं है, ये एक व्यंजन संधि है, यही तो आपसे पूछा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि अत्यंत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भाई देखिए शब्दों के स्टार्टिंग में लगकर ये उनका भाव चेंज कर देते हैं, ठीक है, जिन्हें क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं, यानी शब्दों के स्टार्टिंग में लगते हैं ये। तो अत्यंत शब्द जो है शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है?
तो देखिए ऑप्शन नंबर ए के साथ जितने लोग हैं वही सही, इसको कहते हैं अत्यंत। ठीक है, तो यहाँ पर शॉर्ट में है अत्यंत, तो यही उपसर्ग यहाँ पर लगा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? तो देखिए ऑप्शन नंबर सी शब्द कहते हैं, वर्णों के सार्थक समूह को कहते हैं शब्द। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि जो है निश जो है उपसर्ग से बना एक शब्द है। ठीक है, ये आपके सामने एक उपसर्ग का उदाहरण दिया है और इससे बना एक शब्द आपसे पूछा जा रहा है, वो कौन सा है? तो देखिए निश्चल जो है ये इसी उपसर्ग से बना हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किसके आगे उसके उपसर्गों की संख्या सही दी गई है। ठीक है, तो देखिए हिंदी के उपसर्ग तेरह माने जाते हैं, उर्दू के उपसर्ग उन्नीस माने जाते हैं, संस्कृत के उपसर्ग बाईस माने जाते हैं। आप किसी भी बुक से पढ़ाई अगर कर रहे हैं तो वहाँ पर कुछ ऊपर नीचे हो जाते हैं, क्योंकि दुनिया भर की बुकें हैं और दुनिया भर की वो छापती हैं। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये बिल्कुल बिल्कुल प्रमाणित क्वेश्चन है, क्योंकि ये बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तो आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है क्योंकि ये सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अंग्रेजी उपसर्ग है। भाई बताइए निम्नलिखित में से कौन एक जो है अंग्रेजी उपसर्ग है। तो देखिए सबको हम बताते हैं, अधि जो है ये एक संस्कृत उपसर्ग है, अब जो है ये एक हिंदी अवसर उपसर्ग है, कम जो है जैसे कमजोर, ये क्या है एक कमजोर क्या हो सकता सोचिए, कमजोर कैसा, ये एक उर्दू उपसर्ग है। और हेड जो है ये आपका है अंग्रेजी उपसर्ग, जैसे हेड कांस्टेबल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस शब्द को में आवना प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। आवना प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो भाई बताइए निम्नलिखित में से किस में आवना प्रत्यय का जो है प्रयोग हुआ है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी लुभावना। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यय नहीं है। भाई प्रत्यय क्या होता है, शब्द के अंत में जुड़ता है, उपसर्ग शब्द के पहले जुड़ता है, लेकिन प्रत्यय शब्द के अंत में जुड़ता है। तो भाई निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यय नहीं है, भाई बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यय नहीं है, छोड़ दें आपके लिए, बताएंगे इसका आंसर भाई, चलिए बताइएगा। ये पच्चीसवां क्वेश्चन आज आपके लिए छोड़ा है भाई, एग्जाम की आ चुके हैं, तैयारी तो हुई ना, तो बताइए इनमें से कौन सा एक प्रत्यय नहीं है, औना, आवट, अक्कड़ या पूरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, तत्सम शब्द क्या होते हैं, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तत्सम शब्द क्या होते हैं, तो देखिए ऑप्शन नंबर ए, संस्कृत भाषा के शब्द जो होते हैं उन्हें ही हम तत्सम शब्द कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि हिंदी समास के मुख्यतः कितने भेद होते हैं। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो भाई ऑप्शन नंबर डी के साथ जितने लोग हैं वही सही हैं, क्योंकि हिंदी समास के छह भेद माने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से जो है किस हिंदी समास में संख्याओं की प्रधानता वाले शब्द देखे जाते हैं। संख्याओं की प्रधानता वाले शब्द किस में देखे जाते हैं? तो द्विगु समास में देखे जाते हैं, जैसे चौराहा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, यथासंभव निम्नलिखित में से किस समास का उदाहरण है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, यथासंभव निम्नलिखित में से किस समास का उदाहरण है। तो पूर्व पद की प्रधानता होती है जहाँ पर, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, अविभावी समास। तो यहाँ पर यही समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में विकल्पों में से एक बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। देखिए बहुव्रीहि समास में किसी भी पद की प्रधानता नहीं मिलती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या है, राजकुमार जो है वो एक तत्पुरुष समास है। बहुव्रीहि लंबोदर, मृत्युंजय और पीताम्बर है, बट राजकुमार नहीं है। ये एक तत्पुरुष समास का जो है उदाहरण है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द का चयन करें। निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द का चयन करें। तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो सी है ये एक तद्भव शब्द है, क्योंकि इसको क्या बोलते हैं, संध्या। ठीक है, ये सांझा नहीं बोलते, संध्या बोलते हैं इसको। बाकी सब क्या है, संस्कृत वर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में कौन सा एक अरबी शब्द नहीं है। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है भाई, तो एक ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि मुहावरा कैसा शब्द है, तो मुहावरा एक अरबी शब्द है। ठीक है, पंछी जो है वो एक अरबी शब्द नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि रचना या बनावट के आधार पर निम्नलिखित में से शब्द का एक प्रकार है। तो भाई रूढ़ शब्द भी होते, यौगिक शब्द भी होते और योग रूढ़ भी होते, तो ये सभी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि विकास शब्दों का रूपांतरण निम्नलिखित में किसके आधार पर किया जाता है। सॉरी गलत लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर होगा विकारी। ठीक है, क्या होगा, विकारी। ठीक है, विकारी शब्दों का रूपांतरण निम्नलिखित में से किसके आधार पर किया जाता है। तो भाई ये सभी, क्योंकि लिंग, वचन और कारक के आधार पर ही विकारी शब्दों का जो है रूपांतरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, विकारी एवं अविकारी निम्नलिखित में से किसका प्रयोग कर, कर के आधार पर रूप देते हैं। ठीक है, यानी विकारी एवं अविकारी निम्नलिखित में से किसका एक प्रयोग के आधार पर रूप है।
तो अभी आपको अपने बताया ना ऊपर, विकारी और अविकारी शब्द होते हैं, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में कौन एक उत्तम पुरुष सर्वनाम का उदाहरण नहीं है? तो भाई बताइए कौन एक जो है उत्तम पुरुष का जो है उदाहरण नहीं है? तो देखिए यहाँ पर जो लिखा है तुम लोग, ये जो है ये उत्तम पुरुष का नहीं, ये मध्यम पुरुष का है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष कारक आदि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, तो जब कारक भी ऐड हो जाए, ठीक है, और पुरुष भी ऐड हो जाए और तब भी कोई परिवर्तन ना हो तो ऐसे शब्दों को अव्यय शब्द कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि अव्यय के कितने प्रकार होते हैं। पिछले उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षा में यहाँ से बहुत प्रश्न पूछे गए थे। तो क्या रखिएगा, अव्यय चार प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में प्रयुक्त कारक कौन सा है? तो भाई जितने लोग बी नंबर के साथ चलेंगे वो गलत हैं। यहाँ पर गरीबों को वस्त्र देने की बात की गई है पर दिया नहीं गया। जैसे आप क्वेश्चन यूँ होता कि गरीबों को वस्त्र दिए गए तो वहाँ पर संप्रदान कारक हो जाता, लेकिन यहाँ पर कहा गया है किसी से गरीबों को वस्त्र दो तो ये कर्म कारक हो जाएगा। ये छोटी सी मिस्टेक आपसे गलती हो जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की आधिकारिक और कामकाज की भाषा होने के साथ साथ अंतर समूहों के मध्य संवाद की भाषा भी हिंदी है? तो भाई ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड। तो ये था आपका फास्ट रिवीजन का बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। आई होप आपको पसंद आएगा। अगर आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.